Hello students, myself Asha ma'am, your English teacher. और आज मैं आपको आपकी बुक It So Happened का fourth chapter The Treasure Within इसके क्वेश्चन आंसर्स एक्सप्लेन कर रही हूँ। अगर किसी बच्चे ने अपनी नोटबुक में ना किए हों तो कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, What did Hafiz Contractor have nightmares about? कि जो हाफिज कॉन्ट्रैक्टर हैं उन्हें किस बारे में डरावने सपने आते थे? तो हमारा आंसर होगा, Hafiz Contractor had nightmares about appearing for maths examination as he did not know anything about it. तो हाफिज कॉन्ट्रैक्टर को सपने में दिखाई देता था कि जैसे वो मैथ्स का एग्ज़ाम दे रहे हों और उन्हें कुछ भी नहीं आता। तो क्या डरावना सपना आता था कि जैसे वो मैथ का पेपर दे रहे हैं और उन्हें पेपर में करने के लिए कुछ नहीं आता। सेकंड क्वेश्चन देखिए, What did the principal say to him which influenced him deeply? तो प्रिंसिपल ने उनसे क्या कहा जिसका उन पर बहुत असर हुआ? तो हमारा आंसर होगा, the principal called him and advised him to do hard work, work hard. तो प्रिंसिपल ने उन्हें बुलाया और उन्हें एडवाइस किया, उन्हें सलाह दी कि वो कठिन मेहनत करें। As his father had died, क्योंकि उनके पिताजी गुजर चुके हैं, and his mother had done hard work to bring him up, और उनकी माँ ने उन्हें पालने पोसने के लिए बहुत मेहनत की है। These words influenced him deeply, तो इन शब्दों का उनके ऊपर बहुत प्रभाव पड़ा। मतलब प्रिंसिपल ने उन्हें क्या समझाया था कि उनकी बातों का उन पर प्रभाव पड़ा? तो हम कहेंगे प्रिंसिपल ने उनको बुलाया और उन्हें समझाया कठिन मेहनत करने के लिए, और उनको ये भी बताया कि उन, उसके पिताजी मर चुके हैं और उसकी जो माँ है वो उसे पालने के लिए बहुत मेहनत कर रही है। तो इन शब्दों का हाफिज़ कॉन्ट्रैक्टर पर बहुत प्रभाव पड़ा। तो थर्ड क्वेश्चन देखिए, डैश करके फिर that year, मतलब उस साल, I did not take up out into the field, what was he busy doing that year. मतलब हाफिज़ क्या कहते हैं कि उस साल मैंने खेल के मैदान में कदम तक नहीं रखा। तो अगर वो खेल के मैदान में नहीं गए तो किस चीज़ में बिजी थे? तो हमारा आंसर होगा he was busy in studying that year, कि उस साल उन्होंने पूरा साल पढ़ाई की थी, वो पढ़ाई में बिजी थे। क्योंकि आपने देखा कि प्रिंसिपल ने एडवाइस किया था कि उन्हें मेहनत करनी चाहिए, तो उन्होंने कहा कि उस साल मैंने खेल के मैदान में कदम भी नहीं रखा और पूरा साल पढ़ाई की। फिर अभी फोर्थ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट देखिए, What distraction did Hafiz Contractor create one day. तो एक दिन हाफिज कॉन्ट्रैक्टर ने क्या खुरापात की थी?
तो हमारा आंसर होगा the distraction was that one day in the school for an whole hour he played चोर पुलिस। कि एक बार स्कूल में उन्होंने पूरे एक घंटे तक चोर पुलिस का खेल खेला। मतलब किसी गतिविधि के बारे में वो बता रहे हैं कि एक बार उन्होंने क्या खुरापात की कि पूरा घंटे स्कूल में बंक मार के और वो चोर पुलिस खेलते रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसी का second part, would you have like to participate in that distraction had you been with him. तो राइटर हमसे पूछ रहा है कि अगर आप हाफिज कॉन्ट्रैक्टर के साथ होते तो क्या आप भी चोर पुलिस खेलते? तो हमारा आंसर होगा, ये हमें अपने बिहाफ पे देना है कि yes I would like to participate in it, कि हाँ मैं भी उसमें भाग लेता। If I had been with Hafiz, अगर मैं हाफिज़ के साथ होता तो। As it is very funny game, कि ये बहुत ही मज़ेदार गेम है। मतलब हम हाँ करना चाहें तो हाँ कर सकते हैं और नहीं करना चाहें तो इस आंसर में नहीं भी कर सकते हैं। हमने हाँ में आंसर दिया है कि हम हाफिज़ के साथ खेलना पसंद करते क्योंकि ये बहुत ही फनी गेम होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Hafiz contractor wanted to join the police force, why did not he. कि जो हाफिज़ कॉन्ट्रैक्टर हैं वो पुलिस फोर्स ज्वाइन करना चाहते थे और फिर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो क्यों? तो हमारा आंसर होगा Hafiz wanted to join the police force but his mother did not allow him to do so. कि वो पुलिस फोर्स ज्वाइन तो करना चाहते थे लेकिन उनकी माताजी ने उन्हें अनुमति नहीं दी ऐसा करने की, मतलब उनकी माँ ने उन्हें मना कर दिया। सेकंड क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट पार्ट का, in the architect's office Hafiz contractor was advised to drop everything and join architecture, why. कि जब वो आर्किटेक्ट के ऑफिस में गए थे तो हाफिज कॉन्ट्रैक्टर को ये सलाह दी गई कि उन्हें सब कुछ छोड़ छाड़ के आर्किटेक्चर ज्वाइन कर लेना चाहिए, तो ऐसा क्यों? तो हमारा आंसर होगा in the architect office Hafiz contractor showed his skill in architecture. कि आर्किटेक्ट के ऑफिस में हाफिज कॉन्ट्रैक्टर ने अपनी स्किल दिखाई, निपुणता दिखाई आर्किटेक्चर में, वास्तु निर्माण में, जिसमें ये बिल्डिंग्स वगैरह बनाई जाती है ना, उसमें। So he was advise to drop everything and join architecture. तो उन्होंने इतनी अच्छी कुशलता दिखाई कि उन्हें सलाह दी गई कि उन्हें सब कुछ छोड़ छाड़ के आर्किटेक्चर ज्वाइन कर लेना चाहिए क्योंकि इसमें वो बहुत अच्छे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what was Mrs Gupta's advice to Hafiz contractor. Mrs Gupta जो उनकी टीचर थी बचपन में, तो उनका हाफिज कॉन्ट्रैक्टर को क्या एडवाइस था? Mrs Gupta saw his sketches and advised him to be an architect. मतलब मिसेज गुप्ता ने बचपन में उनके स्केचेस मतलब उनके डिज़ाइंस वगैरह देखे थे, तो उन्होंने उनको सलाह दी थी। जब जैसे छोटे बच्चे को हम बोल देते ना सेकंड थर्ड में, जो बच्चा जिस चीज़ में इंटरेस्टेड हो कि तुम्हें तो आर्किटेक्ट ही बनना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what made her advise him so. तो जो मिसेज गुप्ता ने उनको एडवाइस दिया था ना कि उन्हें आर्किटेक्चर ज्वाइन करना चाहिए, तो वो क्यों दिया था? Perfect sketches drawn by Hafiz made Mrs Gupta advised him so. कि उन्होंने इतने अच्छे स्केचेस बनाए थे तो उनको देखकर मिसेज गुप्ता ने उनको एडवाइस किया था कि उन्हें आर्किटेक्ट ज्वाइन करना चाहिए, मतलब उन्हें तो आर्किटेक्ट बनना चाहिए बड़े होके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how did he help fellow students who had lost a button. कि जब वो हॉस्टल में थे ना तो वो अपने स्टूडेंट जो फेलो स्टूडेंट्स थे उनकी मदद कैसे करते थे जब वो बटन खो देते थे, मतलब जो उसके साथी थे और अगर वो हॉस्टल में थे और उनका बटन गुम हो जाता तो हाफिज़ उनकी मदद कैसे करते थे। तो हमारा आंसर होगा when any student lost a button, कि जब भी कोई स्टूडेंट बटन गुम कर देता, Hafiz would cut a button from chalk using a blade. तो हाफिज़ क्या करते, चौक से, ब्लेड से चौक को काट के और उसके लिए बटन बना देते थे। तो देखो कितनी उनमें कुशलता थी कि एक चौक से और वो बच्चे का बटन बना दिया करते। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which rules did he break as a school boy. कि जब वो स्कूल बॉय थे, स्कूल में पढ़ते थे, तो उन्होंने क्या क्या रूल्स ब्रेक किए थे, मतलब क्या नियम तोड़े थे। तो हमारा आंसर होगा Hafiz would copy in class during exam time. कि पहली बात तो वो एग्जाम टाइम में नकल किया करते थे। He would try to get hold of the examination papers that had been prepared. तो वो एग्जामिनेशन पेपर्स को हथियाने की कोशिश करते थे जो कि तैयार किए होते थे। मतलब उनका क्या रहता था कि किसी तरह एग्जामिनेशन पेपर मिल जाए और वो उसकी तैयारी कर ले, तो इसके लिए वो कोशिश करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is Hafiz Contractor's definition of mathematics. तो हाफिज़ कॉन्ट्रैक्टर ने मैथमेटिक्स की क्या डेफिनेशन दी थी? According to Hafiz Contractor, he has defined mathematics as putting designs, construction, psychology and together and making a sketch from all that. मतलब हाफिज़ के अकॉर्डिंग उन्होंने जो डेफिनेशन दी थी मैथमेटिक्स की वो क्या थी कि डिज़ाइंस बनाना, कंस्ट्रक्शन बनाना, साइकोलॉजी भी इसमें ऐड है एंड सोशियोलॉजी भी ऐड है, मतलब ये सारी चीज़ें इसमें ऐड हैं और इनसे जो स्केच बना देते हैं तो वही सब कुछ मैथमेटिक्स है। तो मैथमेटिक्स को उन्होंने एक अलग ही इंटरप्रिटेशन दे दी थी। लास्ट है हमारा, how would you want to define mathematics. भाई आप मैथमेटिक्स को कैसे डिफाइन करना चाहोगे? Do you like the subject, और क्या आपको ये सब्जेक्ट पसंद है? तो हम कहेंगे mathematics is a science of shape, architecture, quantity. की जो मैथमेटिक्स है वो एक साइंस है किसका? शेप का, आर्किटेक्चर का और क्वांटिटी का एंड नंबर का।
I like the subject, मुझे ये सब्जेक्ट पसंद है, as it is very easy and interesting. तो इसमें आप अपनी मर्जी से कोई भी आंसर दे सकते हो, आपको पसंद है या नहीं है उसके अकॉर्डिंग। तो हमने लिखवाया कि हमें ये सब्जेक्ट पसंद है क्योंकि ये ईजी होता है, इंटरेस्टिंग होता है, लेकिन रियल में कुछ बच्चों के लिए ईजी नहीं होता। तो इसमें आप अपनी मर्जी से कुछ भी आंसर दे सकते हैं। Thank you.